गुद मॉर्निंग देट वर्क आज क्लास ग्रूप में दे दिया कैया है तो आपको एक पोयम कविता लिखने के लिए दी गई है आप उसको हिंदी की कॉपी में लिखिएगा और फिर क्लास ग्रूप में सेंड कर दीजेगा ठीके भीटा, आज आपको व्याकरण में जितना आपको बताना था जितना आपको एनवल एक्जाम के लिए पढ़ाना था भीटा, वो सलाबस हो चुका है आपको उतना ही तयार करना है ओके बेटा आपको बहुत जल्दी ही कल से रिवीजन बर्ग में स्टार्ट कर दिया जाएगा और आप बेटा आज हिंदी में आपको पढ़ना है चैप्टर नमबर 10 इससे भी आपको कुछ क्वेशन दिये गए हैं तो चलिए आज हम लोग चैप्टर नमबर 10 की रिडिंग करते हैं ओके बेटा चैप्टर नमबर 10 का नेम है Adventure Island मेरे चाचा जी दिल्ली के शादरा छेत्र में रहते हैं एक बार अपने चचेरे भाई चिंटू के जन दिन के आउसर पर मैं परिवार सहीत दिल्ली आया ओके चाचा जी ने हमें Adventure Island ले जाने का कारिकरम बनाया मैंने चिंटू से Adventure Island की बारे में सुना था परन्तू मुझी वहाँ जानने का आउसर इतनी जल्दी मिल जाएगा सोचा न था ओके चाचा जी हमें शादरा मेट्रो स्टेशन ले के गए वहाँ हम दिल्ली की शान सवारी अरधात मेट्रो ट्रेन में सवार हुए जमीन से कही फीट ऊपर ट्रेन में बैट कर हम सभी प्रफुलित थे दौर्ती ट्रेन से भारत का दिल कहीं जाने वाली दिल्ली की दर्शन करना हमारे लिए एक रोमैंचक अनुभव था मैं पहली बार मेट्रो ट्रेन में बैठा था कौन कह रहा है बेटा वो बच्चा ओकी एक बच्चा है वो अपनी चाचा जी के बेटे के जम दिन के असर पर कहां गया दिल्ली गया और वहाँ पर बेटा उसे कहां जाना था एडवेंचर आइलेंड उनकी चाचा जी ने ब्लान बनाया कि सबको सारे बच्चों को एडवेंचर आइलेंड हम लोग घुमाएंगे तो देखी वो गया अडवेंचर आइलेंड इसलिए कुछ आधिक उचसाहित था हम रिठाला मेट्रो स्टेशन पर उतरे वहाँ से अडवेंचर आइलेंड के लिए चाचा जी ने एक टैक्सी ली चलिए आगे कॉंटिन्यू करते हैं एडवेंचर आइलेंड के प्रवेश द्वार को देखकर मुझे लगा कि मैं परियों के देश में प्रवेश कर रहा हूं चाचा जी ने अंदर जाने के लिए टिक्टे ली तब तक मेरी उत्सा उत्सुकता अपनी चरम सीमा पर पहुँच गई अंदर प्रवेश करते ही विभिन प्रकार के जूलों को देखकर मेरा मन डोल गया मैंने उत्सुकता वस पूचा चाचा जी क्या आम सभी जूलों पर जूल सकते हैं चाचा जी ने मुस्कूरा कर उत्तर दिया नहीं सचिन तुम अभी चोटे बच्चे हो सब पर नहीं जूल सकते क्योंकि यहां कई जूले बहुत खतरनाक है इन पर बच्चों को नहीं बैठने दिया जाता फिर चाचा जी ने बताया यहां 26 प्रकार के जूले हैं जैसे एर पोगो, वाइल्ड वील, स्काइराइट्स, ठीक है साइड विंटर और साइकलॉन है हमने कई जूलो का आनंद लिया है चाचा जी ने बताया कि एडवेंचर आइलेंड रोडी में 62 एकर छेत्र में फैला हुआ है यह दिल्ली का पहला थीम पार्क है जिसे टोरंटो के आधार पर बनाया गया है यह लोगों के लिए 14 नॉमबर संदोजार 6 को पहली बार खोला गया था इसे अधिक तर जूले यूरोप से आयात किये गए है ओके चले नेक्स पीच पे दिखते हैं बिटा फिर चाचा जी हमें वाटर पार्क की ओर ले गए वहां हमने स्प्लैस डाउन ठीक है फ्लोट बोर्ड आधी का मजा लिया ठीक है रॉकिंग टंग और डर्बी डेविल्स में तो सभी बच्चे चीख चिला रहे थे गुमते गुमते शाम के तीन बच गए हम सभी मेट्रो वाक मॉल में गए वहां खाने पीने की तरह तरह की दुकाने थी क्या देसी क्या विदेसी सभी थी हमने वहां बर पेट खाना खाया खाना खाने के बाद हमने नरूला में बैठ कर आईस क्रीम खाई हम सभी ठक चुकी थे लेकिन चाचा जी ने कहा जब यहाँ आए ही है तो इन्हें जैपनीज पार्क भी दिखा दीजी चाचा जी को यह सुजाओ अच्छा लगा उन्होंने टेक्सी वाली को जैपनीज पार्क चलने को कहा जैपनीज पार्क को स्वर्ड जैपनीज पार्क को स्वर जैन्ती पार्क भी कहते हैं जैपनीज पार्क पहुंचकर हमारी थकान नजाने कहां गायब हो गई प्रकृति से जुड़ाया पार्क किसी साही पार्क का आभाज कराता है वहां घंटों तक घूंते रहे शाम की साथ बजी चाचा जी ने घर चलने के लिए कहा मन तो वहाँ से आने का नहीं था पर आना तो था ही हम सभी वापस मेट्रो ट्रेन में आ गए और मेट्रो में बैठे इस रोमेंचर यात्रा ने मेरे मन में अमिट चाप छोड़ दी बड़ा होकर मैं पूना यहां पूना आना चाहूंगा ओकी बिटा पता है सॉरी यह एक स्टोरी है जो एक छोटा बच्चा डेली में एडवेंचर आइलेंड घूमनी जाता है उसका वर्डन करता है कि हमने वहाँ क्या क्या देखा और फिर उसकी बाद एडवेंचर आइलेंड कहां है एडवेंचर आइलेंड रोहिडी में 62 एकर छेतर में फैला हुआ है एडिली का पहला थीम पार्क है और कभी यह ओपन हुआ था 14 नॉमबर सन 2006 में 14 नॉमबर को Children's Day होता है न बिटा उसी दिन बच्चों के लिए ओपन किया गया था तो यह बहुत ही अच्छा चैप्टर है आई होप बच्चों को भी पता चला होगा सारे बच्चे तो डेली गए नहीं है जो बच्चे नहीं गए है उनको पता चला होगा कि Adventure Island कहा है दिल्ली में तो बच्चा आपका आज का Homework क्या है आज का आपका Homework है Copy में आपको क्या लिखना है Word Meaning यह सबदार्थ को Copy में पूरा लिखना है ठीक, कल हम आपको Question Answer कराके Finish कर देंगे फिर हम लोग बहुत जल्दी ही Revision Work स्टार्ट करेंगे आपको देखी, Days कम मिलते हैं मुझे तो हम आपको एक वीडियो में कही Revision Work दे दिया करेंगे ओके बचा I hope आप लोगों को आज की Reading समझ में आई होगी और अपना homework भी आप लोग अच्छे सकरिएगा ठीक है मिलते हैं नेक्स वीडियो में बटा Till then, take care Thanks for watching